Hello, good morning all of you. मैं विवेक कुमार रोजाना की तरह लेकर हाजिर हूँ today current affairs GK MCQs। आज 12 मई 2020 वार मंगलवार के Current Affairs की हम बात करते हैं। आज का Current Affairs शुरू करने से पहले हम बात करते हैं लास्ट डे क्वेश्चन के आंसर की। हमने हमारे वीडियो के लास्ट में क्वेश्चन ऑफ द डे पूछा था और आज भी क्वेश्चन ऑफ द डे मिलेगा, जिसका आंसर आपको Comment box में देना है या मॉर्निंग सवा पाँच बजे लाइव हमारा वीडियो चलता है, वहां पर भी आप आंसर चैट बॉक्स में दे सकते हैं। चैट पर मैं आपके साथ लाइव रहूंगा और आपके सारे सवालों का जवाब दूंगा। साथियों, कल हमने जो क्वेश्चन पूछा था वो क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से था कि उस भारतीय राज्य का नाम बताइए जिसने मुख्यमंत्री युवा योगा योग योजना के तहत राष्ट्रीय छात्रवृत्ति ऑनलाइन पोर्टल की शुरुआत की है। Option A Assam, option B Tripura, option C Meghalaya और ऑप्शन डी नागालैंड। साथियों, अभी हाल ही में त्रिपुरा राज्य के मुख्यमंत्री बिप्लब कुमार देब ने मुख्यमंत्री युवा योगायोग योजना के तहत राष्ट्रीय छात्रवृत्ति ऑनलाइन पोर्टल की शुरुआत की है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या था? Option B Tripura. साथियों, त्रिपुरा के मुख्यमंत्री ने जो ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया है वो ऑनलाइन पोर्टल क्या है? Scholarship dot G O V dot in. और यहाँ पर जो छात्र है वो छात्रवृत्ति के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो ये था हमारा कल का क्वेश्चन जिसका आंसर था Tripura. Option B is the right answer. और आज का क्वेश्चन आपको क्वेश्चन ऑफ द डे में मिलेगा, इसलिए वीडियो को पूरा देखें और क्वेश्चन का आंसर जरूर दें। साथियों, सफलता पहले से की गई तैयारी पर निर्भर है। सफलता पहले से की गई तैयारी पर निर्भर है और बिना ऐसी तैयारी के असफलता निश्चित है। तो क्यों ना हम पहले से ही तैयारी करें और पहले से ही तैयारी के साथ शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन संख्या वन से हमारा Current Affairs GK। भारत देश में हर साल राष्ट्रीय तकनीकी प्रौद्योगिकी अथवा टेक्नोलॉजी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 9 मई को, ऑप्शन बी 11 मई को, ऑप्शन सी 13 मई को और ऑप्शन डी 15 मई को। साथियों, भारत देश की बात की जाए तो भारत देश में प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय तकनीकी प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी जो दिवस है वो प्रत्येक वर्ष भारत में कब मनाया जाता है? 11 मई को। यानी कि नेशनल टेक्नोलॉजी जो डे है, नेशनल टेक्नोलॉजी डे भारत में प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? 11 मई को। तो इसका राइट आंसर क्या है? Option B is the right answer, 11 मई। साथियों, राष्ट्रीय तकनीकी प्रौद्योगिकी अथवा टेक्नोलॉजी दिवस के इतिहास की बात की जाए तो राष्ट्रीय यह दिवस का जो इतिहास है, इतिहास क्या है कि प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय तकनीकी दिवस पूरे भारत में 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को पोखरण में किए गए शक्ति एक परमाणु मिसाइल के सफल परीक्षण की वर्षगांठ की याद में मनाया जाता है। यह जो सफल परीक्षण था उन्नीस सौ अट्ठानवे वाला, यह सफल परीक्षण किसके नेतृत्व में हुआ था?
प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में। शक्ति को पोखरण परमाणु परीक्षण के नाम से भी जाना जाता है, जबकि मई उन्नीस सौ चौहत्तर में किए गए पहले परमाणु परीक्षण का कोड नाम था स्माइलिंग बुद्धा, और दूसरा परीक्षण जिसे पोखरण द्वितीय नाम दिया गया, जो मई उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारतीय सेना के पोखरण टेस्ट रेंज में भारत द्वारा किए गए परमाणु बम विस्फोटों की पांच परीक्षणों की श्रृंखला में से एक था। इस ऑपरेशन का संचालन किसने किया था? पूर्व राष्ट्रपति और aerospace engineer doctor A P J Abdul Kalam ने। इसके अलावा भारत इस सफल परीक्षण करने के बाद परमाणु संपन्न देशों में शामिल हो गया था तथा परमाणु क्लब में शामिल होने वाला दुनिया का छठा देश बन गया था। छठा देश कौन सा बन गया था? भारत देश छठा देश बन गया था। साथियों, जब ये परमाणु परीक्षण हुआ था तो इस परमाणु परीक्षण के बाद हुआ क्या कि इस परमाणु परीक्षण को करने के बाद अमेरिका और जापान सहित कई अन्य प्रमुख देशों द्वारा भारत पर कई कड़े प्रतिबंध भी लगा दिए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या दो, कोविड उन्नीस संक्रमण के कारण हरिशंकर वासुदेवन का निधन हो गया है। निम्न में से वह थे? ऑप्शन ए इतिहासकार, ऑप्शन बी चित्रकार, ऑप्शन सी पत्रकार और ऑप्शन डी राजनीतिककार। साथियों, हरिशंकर वासुदेवन जिनका कि हाल ही में कोविड उन्नीस के कारण निधन हो गया है, वह क्या थे? प्रसिद्ध इतिहासकार यानी कि हिस्टोरियन। तो option A is the right answer, इतिहासकार। और हरिशंकर वासुदेवन को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रूसी एवं यूरोपीय इतिहास और भारत रूस संबंधों पर उनके किए गए कामों के लिए जाना जाता था। साथियों, बात करते हैं हरिशंकर वासुदेवन की, तो हरिशंकर वासुदेवन प्रतिष्ठित विद्वान, कलकत्ता विश्वविद्यालय में इतिहास और चीनी विभाग के यूजीसी एमेरिट्स प्रोफेसर होने के साथ साथ भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त निकाय Maulana Abul Kalam Azad institute of Asian studies के पूर्व निदेशक थे। वासुदेवन दो पुस्तकों, वासुदेवन ने क्या दो पुस्तकें लिखी थी? एक लिखी थी 2010 में जो shadow of substance Indo Russian trade and military technical corporation, और दूसरी थी 2015 में जिसका था फुट स्टेप्स ऑफ अफगा Afanasy Nikitin's travel through Europeas and India in the early twenty first century. इन दोनों पुस्तकों के लेखक भी थे जाने माने इतिहासकार हरिशंकर वासुदेवन। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या तीन। क्वेश्चन संख्या तीन है कि इस तारीख को भारत सरकार ने कोरोना वायरस महामारी के बीच पूर्वी हिंद महासागर क्षेत्र के देशों को सहायता प्रदान करने के लिए मिशन सागर नाम का शुभारंभ किया है? ऑप्शन ए 1 मई 2020 को, ऑप्शन बी 5 मई 2020 को, ऑप्शन सी 7 मई 2020 को और ऑप्शन डी 10 मई 2020 को। साथियों, भारत सरकार ने कोरोना वायरस महामारी के बीच पूर्वी हिंद महासागर क्षेत्र के देशों को सहायता प्रदान करने के लिए मिशन सागर का शुभारंभ किया था 10 मई 2020 को। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है 10 मई 2020। और इस मिशन के तहत, ये मिशन जो कौन सा था, मिशन सागर के तहत भारत सरकार ने भारतीय नौसेना के जहाज आईएनएस केसरी की तैनाती की गई है, जो दो मेडिकल सहायता टीमों के साथ खाद्य सामग्री, एच सी क्यू गोलियों सहित कोविड संबंधित दवाएं और विशेष आयुर्वेदिक दवाओं को लेकर हिंद महासागर के 5 द्वीप देशियों मालदीव, सियाचिन, उसके अलावा मॉरिशस, सॉरी सेसेलस है, सेसेलस, मॉरिशस, मेडागास्कर और कोमोरस, इनके लिए रवाना हो गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी 10 मई 2020 को। बात करते हैं मिशन सागर की। मिशन सागर है क्या? मिशन सागर यह मिशन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सागर, सागर का मतलब security and growth for all in the region, अर्थात क्षेत्र में सभी की सुरक्षा और विकास के दृष्टिकोण से प्रेरित है। और यह जो अभियान है, इस अभियान को रक्षा मंत्रालय, विदेश मंत्रालय और भारत सरकार की अन्य एजेंसियों के साथ नजदीकी समन्वय के साथ प्रगति पर लाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 4, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ एफआईएच ने एफआईएच के अध्यक्ष के रूप में नरिंदर बत्रा का कार्यकाल कब तक बढ़ा दिया है? ऑप्शन ए नवंबर 2020, ऑप्शन बी जनवरी 2020, ऑप्शन सी मार्च 2021, ऑप्शन डी मई 2021। साथियों, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ एफआईएच ने एफआईएच के अध्यक्ष नरिंदर बत्रा का कार्यकाल बढ़ा दिया है मई 2021 तक। कार्यकाल कब तक के लिए बढ़ा दिया? मई 2021 तक। बात की जाए नरेंद्र बत्रा की, नरेंद्र बत्रा और उनकी कार्यकारी मंडल के सदस्यों को कार्यकाल अक्टूबर 2020 में संपन्न होने वाला था, खत्म होने वाला था, जिसे अब कब तक के लिए बढ़ा दिया है? मई 2021 तक। तो राइट आंसर ऑप्शन डी मई 2021। साथियों, इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ यानी कि एफआईएच ने कार्यकारी बोर्ड के कार्यकारी बोर्ड ने सैंतालीसवीं एफआईएच कांग्रेस को स्थगित करने का फैसला किया है, जिसे शुरू में 28 अक्टूबर से 1 नवंबर 2020 को नई दिल्ली में मई 2021 में नियोजित किया गया था।
बात करें अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की, तो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की स्थापना 7 जनवरी 1924 को हुई थी और इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के लॉजेन में है। वर्तमान में इसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ कौन है? Thierry Wheel. नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 5, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ और संयुक्त राष्ट्र यूएन की पोस्टल एजेंसी ने चेचक के उन्मूलन की वर्षगांठ पर एक स्मारक टिकट जारी किया है। यह चेचक की कौन सी वर्षगांठ थी? ऑप्शन ए 35वीं, ऑप्शन बी 40वीं, ऑप्शन बी सी 42वीं और ऑप्शन डी 45वीं। साथियों, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ और संयुक्त राष्ट्र यूएन की पोस्टल एजेंसी ने चेचक के उन्मूलन की वर्षगांठ पर एक स्मारक टिकट जारी किया है। यह चेचक की कौन सी वर्षगांठ थी? 40वीं। तो option B is the right answer, 40वीं। बात करें इसके Important पॉइंट्स की, तो Important पॉइंट क्या है? यह स्मारक टिकट डाक टिकट डब्ल्यू एच ओ के साथ मिलकर संयुक्त राष्ट्रीय डाक प्रशासन यूएनपीए के सर्जियो बाराडाट द्वारा डिजाइन और विकसित किया गया है। यह डाक टिकट चेचक से लड़ने में वैश्विक एकजुटता की एक पहचान है और एक साथ काम करने वाले लोगों को सम्मानित करने का कार्य करता है। टेड्रोस एडहानोम ने इस स्मारक टिकट के लिए संयुक्त राष्ट्र में भारतीय मूल के एक शीर्ष अधिकारी अतुल खरे का आभार व्यक्त किया, जिनके प्रयासों से स्मारक टिकट जारी हो पाया है। भारत में जन्मे खरे वर्तमान में ऑपरेशन सपोर्ट डिपार्टमेंट डीओएस के सेक्रेटरी जनरल के साथ कार्यरत हैं, जिसके अंतर्गत यूएन पोस्टल एडमिनिस्ट्रेशन आता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या था? राइट आंसर है ऑप्शन बी 40वीं वर्षगांठ पर यह डाक टिकट जारी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 6, किसके साथ भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आईसीएमआर के ने देश में कोविड उन्नीस वैक्सीन विकसित करने के लिए समझौता किया है? Option A Bharat Biotech, option B DRDO, option C IIT Kanpur और ऑप्शन डी एम्स। साथियों, आईसीएमआर भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद ने कोविड उन्नीस वैक्सीन विकसित करने के लिए समझौता किसके साथ किया? Bharat Biotech. Option A is right answer, Bharat Biotech. इसकी बात की जाए तो इस वैक्सीन को पुणे स्थित आईसीवीआर के national institute of virology NIV में आइसोलेटेड किए कोविड उन्नीस मरीजों में से अलग किए गए वायरल स्ट्रेन को उपयोग करके विकसित किया जाएगा। आईसीएमआर ने 11 वायरस स्ट्रेन में से एक वायरस को साझा किया है जो भारत बायोटेक के साथ पारंपरिक में कामयाब रहा है। इसके अलावा एक बयान में यह भी कहा गया है कि वायरस स्ट्रेन को एनआईवी से सफलतापूर्वक बीबीआईएल यानी कि भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड भेज दिया गया है। साथ ही दो साझेदारों के बीच टीके के विकास पर काम शुरू हो चुका है। आईसीएमआर एनआईवी टीके के विकास के लिए बीबीआईएल को निरंतर सहायता प्रदान करता रहेगा। साथियों, कल का हमारा वीडियो देखिए, लास्ट डे वाला वीडियो यानी कि 11 मई वाला वीडियो, उसमें आईसीएमआर के बारे में बताया गया है कि आईसीएमआर है क्या और ये क्या काम करती है और इसकी स्थापना कब हुई थी। नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या सात, निम्नलिखित में से किसने आरोग्य संजीवनी स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी नामक एक सामान्य स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी शुरू की है? Option A Bajaj general insurance ने, option B SBI general insurance ने, option C HDFC general insurance ने और option D life insurance corporation ने। साथियों, आरोग्य संजीवनी स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी जो शुरू की है वो की है एसबीआई जनरल इंश्योरेंस, भारतीय स्टेट बैंक जनरल इंश्योरेंस ने। Option B is right answer, SBI general insurance. साथियों, इस पॉलिसी आरोग्य संजीवनी स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी की बात की जाए तो यह पॉलिसी बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण आईआरडीआई के मानक कवरेज और किफायती प्रीमियम के साथ तैयार की गई है। इसके अलावा आरोग्य संजीवनी पॉलिसी में कोविड उन्नीस के अस्पताल खर्च को भी कवर किया जाएगा और जो समय में सस्ती स्वास्थ्य देखभाल को अधिक सुलभ बनाने में मदद करेगी। तो ये था आज का Current Affairs GK. और आज के बात करते हैं हम क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो क्वेश्चन ऑफ द डे आज का हमारा है, भारत में किस स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण की स्थापना की जाएगी? ऑप्शन ए नोएडा उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन बी जयपुर राजस्थान में, ऑप्शन सी गांधीनगर गुजरात में और ऑप्शन डी नासिक महाराष्ट्र में। तो साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको Comment box में देना है। साथियों, यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे, वीडियो को लाइक करें, जो भी क्वेरी है, जो भी क्वेश्चन है वो कमेंट करें, Comment box में जाए, क्वेश्चन का आंसर दे और कमेंट करें। साथ ही इस वीडियो का PDF डाउनलोड करें। PDF डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से आप PDF डाउनलोड कीजिए। और अच्छा लगे तो हमारे YouTube चैनल UV Competitions को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब का आइकन दबाइए और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ डेली नए अपडेट्स देखते रहिए। साथियों, कोविड उन्नीस कोरोना वायरस महामारी से बचें, स्टे होम, बी सेफ, घर में रहे, सुरक्षित रहे। थैंक यू सो मच, धन्यवाद। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ हमारे YouTube चैनल UV Competitions पर। आपका दिन शुभ हो।